तो दोस्तों आज हम आपको Picsart में दिखाएंगे कि कैसे किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोगों को फ़ोटो लेना है, तो ये प्लस आइकन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे चलते हैं एडिट ए फ़ोटो पे। तो दोस्तों एडिट ए फ़ोटो पे जाने के बाद मेरे को एक फ़ोटो लेना पड़ेगा जिसका बैकग्राउंड हम डिलीट करके हम आपको दिखाएंगे कि बैकग्राउंड कैसे रिमूव किया जाता है। तो दोस्तों कोई भी हम लोग एक जेनरिक फ़ोटो ले लेते हैं, जैसे कि ये फ़ोटो हम लोग ले लेते हैं, ये फ़ोटो का बैकग्राउंड हम लोग चेंज करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा दोस्तों कटआउट में। तो जब भी आप कटआउट में क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, एक सिलेक्ट एक आउटलाइन। या तो आप सिलेक्ट करके ऐसे पर्सन पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक ये सिलेक्शन आ जाता है, या तो आप अपना खुद से आप बना सकते हो। खुद से बना सकते हो मतलब हो गया आउटलाइन से। जैसे कि मान लीजिए हम अगर यहाँ से शुरू करते हैं, देखिए दोस्तों, तो हम अगर यहाँ पे छोड़ देते हैं तो देखिए ये पोर्शन आपका कटिंग हो जाएगा। ये देखिए ये पोर्शन आपका कटिंग हो गया। ओके, तो हम लोग ऐसा नहीं करके हम लोग प्रॉपर इसका जो सिलेक्शन मोड है, सिलेक्शन मोड पे जाके ऑटो सिलेक्ट करके ही हम लोग इसको लेंगे। तो देखिए हम लोग पर्सन करते हैं तो देखिए पर्सन आ गया, ये हो गया। इसके बाद हम लोग इसको सेव करेंगे दोस्तों। सेव करने के बाद ये और गैलरी में आपको सेव करना होगा। ओके, ये नॉर्मल इसका सेव हो रहा है, इसके बाद आपको गैलरी में सेव करना होगा। ये देखिए हो गया। इसके बाद हम यहाँ पे गए और यहाँ पे गैलरी में सेव कर दिए। तो जैसे कि आपको पता है, फिर से हम लोग बैक आके एडिट फ़ोटो में जाएंगे। एडिट फ़ोटो में जाके पहले हम लोगों को जो चूज़ करना होगा दोस्तों बैकग्राउंड। ओके, तो सबसे पहले हम लोगों को एक बैकग्राउंड लेना है। कोई भी हम लोग यहाँ पे बैकग्राउंड ले लेते हैं एक तो, उस बैकग्राउंड के ऊपर फ़ोटो को हम लोग रख के हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप लोग एडिट कर सकते हो। तो हम लोग ये फ़ोटो ले लेते हैं दोस्तों। ये देखिए इस फ़ोटो को हम लोग क्रॉप कर लेते हैं। ओके, यहाँ तक हम लोग क्रॉप कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग जाओगे तो देखिए यहाँ पे पिक्सल आप सेट कर सकते हो। तो हम एक काम करते हैं दोस्तों, दोनों सेम ही रखते हैं। बैक क्लिक करते हैं, 21 रिसाइज। ओके, तो ये मेरा फ़ोटो आ गया। इसको थोड़ा हम लोग इस साइड पे रखते हैं। ओके, तो हम लोग इसको ओके करते हैं। इसके बाद हमको क्या करना है दोस्तों, इसके बाद मेरे को फ़ोटो लेके आना है, वो वाला फ़ोटो जो हम लोग कटआउट किए थे। तो इसके बाद ऐड फ़ोटो में जाए। ऐड फ़ोटो में जाने के बाद देखिए ये फ़ोटो लेते हैं हम लोग। सबसे पहले इसको थोड़ा जूम करते हैं और इसको नीचे पे लगा देते हैं। तो इसके बाद दोस्तों कैनवास के बाहर पे क्लिक करते हैं। कैनवास के बाहर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए लेंस फ्लेयर है। लेंस फ्लेयर पे हम लोग चले जाते हैं। लेंस फ्लेयर पे एक को अच्छा सा सनलाइट आपको लेना होगा जो सन की तरह दिखे और आपका ये काम बन जाए। तो हम लोग यहाँ से ये सनलाइट को ले लेते हैं दोस्तों। ये देखिए ये सनलाइट है। ये सनलाइट को हम लोग यहाँ पे बिठाना है। जैसे कि सन थोड़ा इसको बड़ा करना होगा ताकि इस पर इफेक्ट यहाँ तक आए, और इसको आप लोग एकदम नीचे की तरफ खींच दें और इसको थोड़ा बड़ा कर सकते हैं आप। ये देखिए तो आपका ये रियल इफेक्ट आया। इसे और आपको नेचुरल दिखाना है तो हम यहाँ पे कुछ बर्ड्स डाल देते हैं दोस्तों।
ओके, तो यहाँ पे ऐड फोटो में चले गए और कुछ बर्ड्स ले लेते हैं। यहाँ पे ये बर्ड्स ले लेते हैं हम लोग, ये बर्ड्स को हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Technical Extension चैनल को। वीडियो पसंद आने से वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।